गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स लांस टाइंग हमने आइसोमेरिजम वाला टोपिक कम्प्लीट किया था अब उसके बाद जो हम नेक्स टॉपिक स्टार्ट करते हैं डेट इस इफेक्टिव अटोमिक नंबर इक एक्टिव एक्टोमिक नंबर आप रिखों इसमें नहीं यहां तो टो इसलिए कि आपने गंचで कंदें इसलिए रियिऑ कोडिनेशन पाउन्स की फोर्मेशन के लिए बर्ट जो वर्रोप्रत कि जो basic assumptions थी उसमें किया कोई भी theoretical justification नहीं given थी तो इसलिए कि actual में इनकी जो basis है bonding का कि इन compound के इंदर जो bonding present है वो theoretical क्या basis है उसका उसको study करने के लिए scientist ने कुछ वर attempt बनाए तो वर्नस की theory के बाद जो first attempt आये था वो एक साइंटीर थे सिड्विक जिन्होंने यह attempt दिया था coordination compounds के बिच की bonding को clear करने के लिए और इस theory को हम civic theory of bonding में बोलते हैं इस scientist के name पे इस theory का name है civic theory of bonding और इन्होंने अपनी theory में एक rule दिया था जिस rule को हम बोलते है effective atomic number rule इसको short form में हम EAM rule भी लिख देते हैं effective atomic number की short form है EAM effective atomic number rule जो है एक्चुल में जो civic थे इन्होंने जो Lewis theory हम पढ़ते हैं electron pair bond formation की Lewis theory को ही explain किया था आग यह extend कर गए था coordination compound को clear करने के लिए इन्होंने यहां पर क्या कर था एक new terms suggest की थी coordinate bond coordinate bond में basically है क्या कि जब metal atom है या फिर iron है वो क्या कर रहे है electron pair accept करेगा metal metal जो है positive oxidation state present वो क्या करेगा electron pair accept करेगा किसे donor से और donor को हम क्या बोलते हैं ligand कि इनके बीच में जो bond बनेगी वो coordinate bond होगी इनके लेक्ट्रों को सब्सक्राइब करेगा अब देखो लेगें लेगें लेक्ट्रों को सब्सक्राइब करेगा लेकिन वो सब्सक्राइब करेगा जब तक वो कहें noble gas configuration को अचीव ना कर ले नेक्स noble gas configuration की electron मैटल आयन जो है को electron pair accept कर लेगें लेक्ट्रों करेगा अंटिल इट अचीव नेक्स noble gas configuration और इसी ताम को इन्होंने बोला था effective atomic number rule ओकी आप देखो effective atomic number rule की कोडिंग क्या है कि टोटल नंबर ओफ एलेक्ट्रोंस पोजेस्ट बाइट सेंट्र मैटल लाइन की सेंट्र में जो मैटल प्रेइंट है उसके पास अपने कितने एलेक्ट्रों है प्लस इलेक्ट्रों गेन बाइट फ्रॉम लीगेंड्स कितने इलेक्ट्रोंस ही लीगेंड्स से गेन कर ले हैं इस रूल को हम बोलते हैं इए एन रूल इफेक्टिव अटोमिक नंबर रूल कि मैटल क्या करेगा इलेक्ट्रों प्यर को सेप्ट करेगा लेगेंड्स से कब तक असेप्ट करेगा जब तक वो नेक्स जो नोबल गयास कॉन्फिग्रेशन है उसको अचेव ना कर लिए तो श्षिख येन ल रूच कहां कि तोटल नंबर अपनोस मेटल के पास अपने कितने बःक्ट्रों से प्लस उसने जुहें अ किटने छे लेक्ट्रों को जो है असर्ट किया मैं कि आप आप करूं कि शारूल के कोड इंफेक्टिव नंबर हो기도 औरers ऑब यूह होगा वो aux होता है 86 से टॉमिन नंबर कि अगर उसके पास इतने लेक्टोर्स है तो देट मींस वो क्या है इन रूल को सटेवल कॉंपाउंड फॉर्म करेंगा ओकी आप इस रूल को समझने के लिए हम देखो और आप कंपलेक्स का लेक्ट करेंगे कि इसके लिए इसके लिए हम इसके पास कितने इलेक्टोंस हो गए 24, 3, 4 स्टीरिसमे से रिवूफ कर दो खितने हैं जाएंगे 24, तो जो number of इलेक्टोंस कोबाल के पास है, वो कितने है 24, टोटल यहाँ पर 6 NST-Ligand लगे में, 1 NST-Ligand जो है, 2 इलेक्टोंस डॉनेट करते हैं, लोन पर देता है ना तो टोटल यहां पर 6 लगी में तो यह कितने हो जाएंगी 2 x 12 2 x 6 sorry 2 x 6 लगे में और 8 x 2 इलक्टूर्स देगा तो यह कितने हो जाएंगी 12 तो कि मैं टोटल बात करो टोटल कितने हो जाएंगी 24 प्लस 12 इक्वल्स तू तो 36 अब देखो इस एक्टिव टॉप नंबर किसके सेम है किसके तरी क्रिप्टर के तरह अब हम क्या करेंगे कि यह एंडूल है यह जो कुंप्लेक्स है यह एंडूल को जो है ओबे करता है ओके वन मौर इंजाम्पल जिसे मेरे पास यह है एक्वी सी एन शिक्स फोर नेगिटिव अब देखो सबसे पहले हम एटॉमिक नंबर देखेंगे आयरन का आयरन का आयरन का अटॉमिक नंबर होता है 26 यहाँ पी इसकी हम उक्सिदेशन स्टेट केल्कुलेट करेंगे एक्स माइनस इक्स इक्वल्स टू माइनस फोर प्लस इक्स प्लस टू प्लस टू प्लस टू उक्सिदेशन स्टेट है इसकी एक्वी इन प्लस टू उक्सिदेशन स्टेट मीनस इसके अपने टोटल एक्ट्रोंस कितने हो गए 24 साइनाइट 6 साइनाइट लगे में एक साइन कितना आजाएगा 36 means इस case में भी क्या है EAM rule जो है वो भी हो रहा है आपके पास कोई भी complex even हो जबता है आपके उसमें total number of electron metal के पास खुद के कितने electron है प्लस लेके और उसको कितने donate कर रहा है उस number को हम calculate करेंगी अगर वो number 36 54 या फिर 80 इसके इकवल आ रहा है that means EAM rule के है वहाँ पर अभी हो रहा है ओके next example लेके चलते हैं Cu CN6 प्रेटर हेडल लेडर दोक्ता हेडल के तो हमने दो कर गए Cu CN4 3 नेगेटिव आप देखो सबसे पहले हम oxidation state calculate करेंगे copper की x-4-3 x is equal to plus 1 ठीक है अब copper का atomic number कितना होता है 29 बट इट इस प्रेजेंट इन प्लस वन oxidation state तो कितने electrons हो गए 28 टोटल यहां पर four cyanide ion attach है तो four two ja eight cyanide eight two electron donor है तो टोटल ही कितना आ जाएगा 36 that means इस वाले case में भी क्या हो रहा है EAM rule के है ओबे हो रहा है ओके एक और सामपल हो जैसे यहां पर platinum ns35cl3 पोस्टे यहां पर पहले इसके oxidation state calculate करेंगे platinum की x ns3 को 0 होता है chlorine minus 1 plus 3 x is equal to plus 4 atomic number platinum को कितना होता है 78 it is present in plus 4 oxidation state that means कितने number of electrons वे 74 फाइव एनस्थी एटाइच है एक एनस्थी टू इलेक्ट्रों डोनर है तो फाइव के इतने हो गए 10 इसे तरीके से आगे chlorine के निकाल लेंगे एक cl negative 1 प्रेजेंट है यह भी कितने डॉन रहे है लेक्ट्रों टू इलेक्ट्रों डोनर है तो टोटल कितने हो गई 86 that means ean rule यहां पर क्या हो रहा है ओब हो रहा है तो इस तरीके से हम कैल्प्रेट कर सकते हैं टोटल नंबर ऑफ एक्ट्रों और अगर वह टोटल नंबर ऑफ एक्ट्रों इक्वल आ रहे है noble gas configuration के that means उस वाले case में क्या होगा ean rule क्या होगा ओब होगा ठीक है अब यह तो हमने complexes लिए कि जिन case में क्या होगा ean rule जो है ओब हो रहा आपके पास बट कुछ एक exceptions विए जहां पर क्या होगा complexes है stable complexes है वो लेकिन उस case में क्या है ean rule जो है ओब होगा नहीं होता एक दो example उसके भी देख लेते हैं like for example nickel cn4 two negative यह मेरे पास stable complex है अब इस case में हम निकाल के देखते हैं nickel की case में इसकी पहले तो oxidation state निकाल ले प्लस two oxidation state nickel का atomic number होता है 28 बट nickel it is in plus two oxidation state तो कितना होगे लक्तों 26 टोटल 4 साइन आइडायन प्रेजेंट है 428 34 हमें इन के लिए कितने चाहिए 36 लेक्रोंस आइए ना लाट मीज इस रहले किस में क्या है effective टॉमिंग नंबर रोल जो है ओवे नहीं हो सेकेंड जो कॉंप्लेक्स ले रहे हैं क्रॉमियम ns363 positive अब देखो यहां पे भी क्रॉमियम के oxidation state यह दो 0 है plus 3 oxidation state plus 3 oxidation state 24 इसका टॉमिंग नंबर होते तो कितने लेक्रोंस होगे 216 ns3 है तो 6212 टोटल आगे 33 लेक्रोंस इस वाले केस में भी क्या है effective टॉमिंग नंबर रोल जो है वो अभी नहीं हो रहा है बट यह जो स्टेबल कॉम्प्लेक्स यह भी क्या है stable complexes है ठीक है तो यह क्या है एक दो exceptions है कि इस केस में क्या है EAM रूल जो है वह भी नहीं हो रहा है अब आगे सिर्विक ठीओरी की limitations पढ़ेंगे देखो इस theory के लिए पर बात करूँ कि एहली तर लिपिटेशन यहीं होगी जो भी अभी हमने देखी कि बहुत सारे complexes हमारे पास ऐसे हैं जो stable होते हैं but they do not follow the effective atomic number means there are many complexes which are stable but they do not follow कि stable हैं वो complexes हमने इस theory के coding यहीं पढ़ा था ना कि अगर EAN rule को satisfy करें that means so complex क्या होगा stable होगा लेकिन कुछ ही complexes हमारे पास exist करते हैं जो stable है लेकिन वो क्या है effective अभी number rule को जो है और भी नहीं करते सेकेंड लिमिटेशन थी इस theory कि that it does not predict geometry इसने complex की geometry के बारे में कुछ भी नहीं बताया था और it does not predict about the magnetic behavior कि जो यह complexes बंदे हैं पैर मेंगनेटिक होगे तो इसने जो है इन सब के बारे में कुछ भी नहीं बताते हैं इसने सिर्फ एक यहीं बात प्रताई थी कि अगर EAN rule satisfy होगा स्टेबल है और नहीं होगा तो यह सबसे पहले होगा वर्नर्स थेयोरी का उसके बाद नेक्स आदी है वह सिप्विक थेयोरी इसके बाद नेक्स हमाँ पस complex scale especially first one is valence bond theory second is crystal field theory and third is molecular orbital theory totally three theories है इनको हम modern theories बोलते हैं इन theories के help से जो हैं bonding को explain कर सकते हैं in case of coordination compounds इसमें जो है specially अभी हम इस chapter में जो हम discuss जो करेंगे वह सबसे first theory को discuss करेंगे balance bond theory को ओके आप देखूं balance bond theory को detail में study करने के लिए सबसे पहले हमें क्या पताहनी चाहिए hybridization hybridization of atomic orbitals hybridization जो हम first theory परते हैं अब यह जो concept है इसमें basically होता कि आपके पास hybridization वे एक बार go through कर लेते हैं कि जो atomic orbitals होते हैं वो आपसे mix होते हैं या फिर मैं कहूं कि hybridize होते हैं और hybridize होने के पार क्या है वो same number of new orbitals बनाएंगे उन new orbitals को हम बोलते हैं hybrid orbitals ओके तो hybridization क्या हुआ है intermixing of atomic orbitals और जो वो atomic orbitals आपसे mix हो रहे हैं वो क्या है कुछ different energy क्यों होते हैं means slight variation होते हैं उनके energy में तो वो आपस में क्या करेंगे अपने energy को redistribute करेंगे और जो हमारे पस new set of orbitals आएंगी उनकी जो energy होगी वो energy क्या होगी equivalent होगी इस process को हम बोलते हैं hybridization कि आपके पास इतने energy को जो है redistribute करेंगे और उसके बाद जो हमारे पस new orbitals आएंगे वो सभी के सभी के आओंगे एक जैसे energy के होंगे और इस phenomenon को हम बोलते हैं hybridization और कितने number of hybridized orbitals हमारे पस फोर्म होते हैं जितने number of orbitals जो हैं overlap करें आपस में hybridized हुए स्पोस करें एक S का है और 3P के हैं टोटल आपके पास atomic orbital 1S हो गया और 3P होगे तो टोटल 4 atomic orbitals combine होगे तो हमारे पर जो 4 new orbitals बनेंगे वो सारे के सारे भी क्या होंगे 4 ही होंगे hybridized orbital जितने number of atomic orbital combine होंगे उतने ही number of आपके पास hybrid orbital जो है फोर्म होंगे बस difference क्या होगा यहाँ प होगे है अब यहाँ पर hybridization के बात करें simple atomic orbital के लिए बात करें अगर आपके पासे coordination number के में बात करूं coordination number 2 है मतलब कि दो atomic orbitals combine हो रहे हैं तो hybridization कौन सी होगी SP यह होगी इसकी hybridization अगर SP hybridization होती है फिर उसकी shape के बात करें shape कैसी होती है linear shape और geometry center में metal और यह side में इस तरीके से linear geometry आ चाहिए के लिए ठीक है इसी तरीके से coordination number अगर आपके पास 3 है तो SP2 SP2 total 3 होगे तो इसको हम बोलते हैं shape को trigonal planar shape center में metal present होगा और triangle उसमें total 3 ligands attach होगे इस तरीके से ऐसे ही अगर coordination number 4 है तो SP3 SP3 के case में tetrahedral center में metal है एक उपर की side 2 3 & 4 यह थोड़ा सा पीछे के side होगे तीनों जो है यह इस तरीके से present होगे इनको आपस में join कर दोगे यह होगे आपकी tetrahedral shape ओके ऐसे ही फोर केस में जो है coordination number 4 की case में आपस एक तो SP3 हो सकती है यह फिर एक hybridization होती है इसमें यह जो डी और्बिटर इंवोल्व होता है इनर डी और्बिटर इंवोल्व होता है और बेसिकली कौन सा होता ही डी x square minus y square orbital तो यहां पर हम इसको बोलेंगे square planar अगर डी SP2 hybridization होती है square planar 4 corners पर टोटल 4 atoms present होंगे इस तरह क्या है clear ऐसी आगे बात करते हैं coordination number 5 की coordination number 5 में D SP3 1 atomic orbital D second S और 3P और इस शेप का नहीं होता है ट्राइगनल बाइपिरामिडल इसको ड्रो कैसे करते हैं ट्राइगनल मतलकि एक तो आपको ट्राइगनल की फॉर्म में बनाने और एक दो उपर नीचे बनाएंगे पिरामिड के फॉर्म में वान टू थ्री यह तो होगे आप भी ट्राइगनल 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 शेप ऐसे होती है ना बाइपिरामिड है तो उपर नीचे दो हो रा जाएंगे ऐसे हैं इसी केस में कोडिनेशन नंबर फाइव की केस में एक तो हो गया आज़ा है dS.p3 dS.p3 कब था जब आपका इनर और और बिटल इन मोल था अगर आउटर और बिटल इन मोल होता है तो कीस में क्या होगा ip3 d इसकेस में आउटर और बिटल इन मोल है और इसको बोलते हैं quarter पिरामिडल square पहले आपक्स square बिनाने 2 3 & 4 यह हो गया स्क्वियर और एक पिरामिड ऊपर के साइड ऐसे एक अलक्सियाटर में राद होगा है क्लियर अब नेक्स आता है कोडिनेशन नमबर 6 6 की केस में भी दो तरी केस हो सकते हाइविडाजिशन या तो हो D2 SP3 या फिर आउटर ओर्बिटल हो और हो SP3 D2 नेम इसका दोनों ही केस में ओक्टाहेडल नेम होगा शेप का बनाएंगी कैसे सेंटर में मेटल यह होगा स्क्वेर यह होगा आपकी ओक्टाहेडल चीप प्रक्टि और तो वैलेंस बोन्ट ठ्योरी को हमें स्टुडि करने से पहले पहले हाइविडाइजेसन का कंसेप्ट पता होना चाहिए हाइविडाइजेसन हम फरस्ट यह में पढ़के आए तो आगे वैलेंस बोन्ट थी पो डिटेल में डिसकस करेंगे शौर्ट फॉर्म में हम इसको वी बीटी भी बोलते हैं वैलेंस बॉन्ट थियोरी ठीक है यह जो थियोरी डवलेप की थी वह साइंटिस्ट थी लाइनस पॉलिंग इन्होंने यह थियोरी थी अगर मैं तीन थीयोरी की बात करूं है वह अपस वे थीयोरी जो सबसे बड़ी क्या है यह सी Viele प्रोप्व्टिज के ऐसी होगी कोंपाउंड के उस बारे में बताया था और यह जो वैलेस बोन थियोडरी जो है कि मैटल और लिगन के बीच में जो बॉंटिंग है उसको एक्स्प्रेम करें विद धाहल्प अविध्रीर्ड और बिटल कि जो मैटल के पास और इलेक्ट्रों पेर है मैटल के जो hybrid orbital है और electron pair है ligand के अब इस थियोरी के अकोडिंग के है कि जो bonding होगी metal complexes में वो कब होगी कि एक field ligand orbital है ligand का जो orbital है वो field है means उसके पास pair of electrons available है वो क्या करेगा metal के vacant orbital के साथ vacant में कुण सा hybrid orbital metal के hybrid orbitals होगे और ligand के पास field orbitals होगे तो वो क्या करेगा ligand का orbital metal के vacant orbital के साथ जो है overlap करेगा और overlap होने से वहाँ पर जो bond बनेगी वो कौन सी bond होगी coordinate bond होगी किस तरीके से ये metal है आपके पास metal का vacant hybrid orbital ये है metal का vacant hybrid orbital ठीक है साथ में है ligand का filled orbital ये ligand के electron है इसमें orbital में present ये आपस में overlap करेंगे metal ये ligand दोनों के ही overlap कर जाएंगे इस तरीके से orbital और ये bond बन जाएगे metal to ligand coordinate bond और एक इसकी बात में करूँ कि वैलेस बन ठीक होगी metal और ligand के बीच में वो जो bonding होगी that is purely covalent purely covalent bond बनेगी metal ये ligand के बीच में आप देखो इस थी त्यूरी के basic assumptions देखते हैं किस किस assumption के ओपर ये theory based थी assumptions of VBT first assumption था इसका वो ये कि जो central metal atom है complex में उसके पास जो है empty orbitals present होने चाहिए coordination bond को form करने के लिए और साथ में suitable ligand भी होने चाहिए और जितने number of empty orbitals available होंगे वह किसके एक बोलों चाहिए coordination number of the central metal line means कि अगर आपके पास coordination number six है इसका मतलब क्या होगी six empty orbital जो है वहाँ पे available है और coordination number four है तो उसका मतलब क्या होगी four empty orbitals available है तो जो first point था वो इसका क्या कि central metal atom in complex makes available a number of empty orbitals for the formation of coordinate bond with suitable ligands with suitable ligand और जो number of empty orbitals होंगे number of empty orbitals is equal to coordination number of central metal line clear और second यह बात लिए करें कि atomic orbital जो है metal के पास available atomic orbitals है atomic orbital वो s b हो सकते है p b है d b है वो सारे के सारे आपस में क्या करेंगे hybridize करेंगे hybridize होने के बाद आपस new orbitals बनेंगे जिनको हम बोलते है hybrid orbitals उन सबके जो energy होगी वो energy आपस में क्या होगी इकवल होगी और यह जो hybrid orbitals है इस आ डायक्ति ट्वर्स तलिक है कि पर्टिकुलर जिमेट्रिक के कोडिंग के स्क्वेर प्रेना जिमेट्रिक है जो भी जिमेट्रिक है कि सारे की सारे मेटल के orbitals आपस में hybridize करने के बाद जो है डायक्त होंगे तूर्स तलिके ओके आप नेक्स्ट बात करों कि जग डी ओर्बिटल होंगे मैटल के पास देखो एस फी एड तीन ओर्बिटल है उने बल तो जो डी ओर्बिटल हाइपटाइशन में इंवल्ड है वो क्या है आपके पास एन-1 डी ओर्बिटल भी हो सकते हैं जिनको हम बोलते हैं इनर डी कौन से होंगे n-1d और अगर हम आउटर की बात कर रहे हैं आउटर कौन से होते हैं और अब जैसे में पीछे आपको बताया यहीं कोडिनेशन नमबर 6 में देखें d2 sp3 इसको बोलेगे कि inner d orbital involve metal की और अगर कह रहे है sp3 d2 है that means outer orbital involve ओके तो हमाई पस अगर मैं कोडिनेशन नमबर 6 की बात करें तो दो तो inner d orbital involve है एक s orbital है और 3p orbital है तो इसमें हम क्या लिखेंगे कि टोटल आपके पास 2 तो है n-1 d orbital 1 है ns orbital और 3 है np orbitals ओकी कोडिनेशन नमबर 6 के case में नेक्स्ट बात करूँ कि जो भी ligand present है उसके पास कम से कम एक orbital तो होना ही चाहिए इसमें लॉन पियर ओफिलेक्टोंस हो each ligand has at least one orbital या फिर कहें one donor atom containing a lone pair of electron कि जिल ligand है उसके पास एक एक एटम तरह सा होना ही चाहिए जिसके पास जो है लोन पियर फ्रेक्टों अबलेबल हो स्पोर्स करूब इसके बात कर दिए नेस त्रीक एनेस त्रीक लिए इसके अंदर यह विला जो अटम है नाइट्रोजन यहां पर donor atom है और इसके पास कि लॉन पियर फ्लेक्टों अबलेबल होता है सिमिलर वे में यादर वोटर की बात करें वोटर लिगेंड है इसके केस में donor atom कौन से है और इसके पास टोटल टू पियर ओफ लॉन पियर अबलेबल होता है तो वह क्या करें एक तो होना ही चाहिए अगर दो है तो उसमें कोई प्रोप्लम नहीं है आए ओके नेच्च जो assumption जिसकी जो hybrid orbital इंडल आयन की वो और लाप करेंगे सिग्मा मतलब कि सिंगल बॉंड है कोवलेंट बॉंड है यहां पर पॉसिबिलिटी है पाई बॉंड भी बन सकती है बट उसके लिए क्या है कि मैटल और लीगेंड के पास दोनों के पास ही सुटेबल ओर्बिटल जो है वो अवलेबल होने चाहिए मेंस इन अदेशन तो सिग्मा बॉंड पॉसिबिलिटी है पाई बनने की भी देर इस अल्सो ए पॉसिबिलिटी ओफ पाई बॉंड प्रोवाइड शुटेबल ओर्बिटल और अवलेबल ओन मैटल एस वेल एस लेकरण की सिग्मा बॉंड के साथ जो है यहां पर पाई पॉन्ड फॉर्म होने की पॉसिबिलिटी और उसके लिए कि अदिशन क्या है कि मैटल आइटम के पास लेकर देखो जब बन बन दे किस वे में क्या आपके पास ओवर्लैपिंग हो घुरी दोनों के डि पॉर्ट तो सबसे पहले दीन होने पशित की यह उसके लिख तो यहां पर कहने चाहिए कि साथ पाइप बन सकती है बस जो कंडीशन है वह कंडीशन क्या है कि जो मैं लिगन है दोनों के पास ही क्या होने चाहिए सबसे क्या था कि जो मैं उसके पास होने चाहिए कोडिनेशन बॉन को फॉर्म करने के लिए अटोमिक और जो डिफेंट एनर्जी के हैं वो सभी आपस में हाइब्राइज करेंगे हाइब्राइज होने के बाद हाइब्र न्यू सेट ऑफ और जो बनेगा उसका हम बोलेंगे हा वो इनर्ट एनर्जी ओगे ठर्ड की जो मैंटर के पास dae l', वो इनर डी उरबिटल में बोलत हो सकते हैं writer की के से हम लिखते है एं माइनस वन डी ओर्बिटल और उसको लिखते है एं मांगे जैसे डी 2 स्पी ठीय होगा इनर टी ओरिटल और स्पी डी 2 है यह क्या होगा जाङिए जिसके पास लॉन प्यॉर फ्लक्रोंश क्या हो अवलेबल हो आगे कि कोवलेंट सिग्मा बनेगी और वह कोडिनेट बने हम उसको बोलते हैं बॉघ जो करक्टर होगा वह प्योरली कोवलेंट बोन होगी और उस bond को हम बोलेंगे coordinate bond because ligand क्या करें अपने electronics metal को donate कर रहा है और last point क्या था कि sigma bond के साथ जो है pipe bond की possibility भी है बस उसके लिए क्या condition है कि दोनों के पास suitable orbital जो है वो available होने जाएंगे ओके ये basis थे balance bond theory के कि इनकिन basis assumption के ओपर ये theory based थी अब next lecture में जो हम इसकी applications पढ़ेंगे balance bond theory के it is all about today lecture thank you